Welcome to Roshi Hayat kitchen. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे ढोकला इडली। जी हाँ, बिल्कुल जो देखने में तो लगेगी कि जैसे इडली है और खाने में इसका टेस्ट ढोकले जैसा आएगा। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है, एकदम रुई की तरह फूली फूली soft और spongy dhokla इडली। तो चलिए इस IdliDhokla को बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बोल ले लिया है, उसमें एक स्ट्रेनर रख दिया और इसमें मैं डालूंगी 2 cup मैंने यहाँ पर बेसन डाला है और इसमें बेसन को हम छानेंगे। तो सबसे पहले टिप्स जो है soft dhokla बनाने की वो ये है कि हमें बेसन को छान के लेना है। एक तो इससे काम ये होगा आसान कि जब हम इसका बैटर बनाएंगे तो ये लम्प फ्री बैटर बनेगा और दूसरा तो इसके लिए इसको छानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी। और जी देखिए जो मोटा मोटा जो एक्स्ट्रा है उसको हम डिस्कार्ड कर देंगे। और अब ये छना हुआ बेसन हमारा तैयार है। अब इसमें हम कुछ सामान मिलाएंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है पाउडर शुगर ली है, जो नॉर्मल घर में चीनी होती है ना, उसको मैंने मिक्सी में चला दिया और इस तरह से इसका पाउडर शुगर बना लिया है। तो मैंने यहाँ पर लिए हैं 4 बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी के लिए हैं। तो और ढोकला क्योंकि थोड़ा सा मीठा होता है तभी इसका टेस्ट आता है। और इसके साथ अब मैंने यहाँ पर लिया एक छोटा चम्मच हम नमक का लेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी ऐड कर सकते हैं। और आधा छोटा चम्मच मैंने लिया है यहाँ पर हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालने से बिल्कुल मार्केट वाला कलर आता है ढोकले में। और अब इसमें डालूंगी मैं एक पिंच के करीब मैंने यहाँ पर हींग ली है। हींग से बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू आती है। और अब इसको बिल्कुल मार्केट जैसा फ्लफ़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया एक छोटा चम्मच मैंने Citrix acid लिया है, जिसे हम लोग नींबू का सत भी बोलते हैं और इसको टाटरी भी बोला जाता है। और ये किसी भी ग्रोसरी स्टोर पर, किराना की शॉप पर, कहीं पर भी बहुत ही आसानी के साथ मिल जाती है ये। और इस सारी चीज़ों को अब हम मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें मैं डालूंगी आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर हरी मिर्च का पेस्ट लिया है। और इसके साथ ही मैं डालूंगी इसमें अदरक का पेस्ट आधा छोटा चम्मच डालूंगी। मैंने यहाँ पर दोनों चीज़ों को अलग-अलग लिया है, लेकिन अगर आप चाहें तो दोनों चीज़ों को एक साथ ग्राइंड करके भी इसका पेस्ट बना सकते हैं और उसको ले सकते हैं। मेरे पास दोनों का अलग-अलग पेस्ट रखा था तो मैंने उन दोनों का अलग-अलग यूज़ किया है। और अब इसको हम बैटर बनाने के लिए मैं यहाँ पर डालूंगी पानी। तो अभी मैंने यहाँ पर 1 cup पानी लिया है और थोड़ा-थोड़ा पानी का इसका एक हम लम्प फ्री बैटर बनाएंगे। सारा पानी इसमें एक साथ मत डालिए क्योंकि इसमें फिर लम्प पड़ जाते हैं, जिसे कि हैंडल करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल पड़ जाता है। तो इसके लिए इसको यहाँ पर हम बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा पानी करके हम डालेंगे और इसकी कंसिस्टेंसी को हम देखते रहेंगे, कोई ज़्यादा पतली नहीं होनी चाहिए। और देखिए 1 cup पानी मैंने इसमें सारा डाल दिया है। मैंने यहाँ पर लिया है दूसरा cup पानी का, वो पानी भी इसमें मैं डालूंगी बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा करते हुए।
और देखिए इसको इस तरह से सिर्फ इस बात का आप ध्यान रखिए कि इसको एक ही सर्कल में घुमाना है। आप चाहे तो इसको ऐसे क्लॉकवाइज घुमा लीजिए या एंटी क्लॉकवाइज, बस इसको इस बात का आप ध्यान रखिए। और देखिए मैंने यहाँ पर दूसरा कप भी पानी का डाल दिया है। तो आप ये मत सोचिए कि मैंने यहाँ पर दो कप पानी का यूज़ किया है तो आपके बेसन में भी दो कप पानी ही लगेगा। ये अपने अपनी बेसन बेसन की क्वालिटी पर डिपेंड करता है कि कोई बेसन ज़्यादा पानी लेता है, कोई बेसन कम पानी का यूज़ करवाता है। तो इसके लिए पहले आप थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसको अच्छे से इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लीजिए। और देखिए इस तरह से इसको हम एक ही डायरेक्शन में घुमाएंगे। और देखिए सब चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब हमें इसको बहुत ही अच्छे से इसे मिक्स करना है, इसको चलाना है। तो मैं यहाँ पर तकरीबन इसको पाँच मिनट के लिए चलाऊंगी और उससे पहले मैंने यहाँ पर डाल दिया है तेल। तो तेल डालना है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैंने यहाँ पर दो बड़े चम्मच तेल का डाला है। और तेल डालने के बाद में अब इसको हम एक से डायरेक्शन में इसको घुमाएंगे। तकरीबन पाँच मिनट के लिए हमें इसको घुमाना है, इसको फेंटना है बहुत ही अच्छे से। इसको हम मैं क्लॉकवाइज घुमा रही हूँ। और देखिए इसको इस तरह से आप फेंटते रहिए क्योंकि ये टिप्स जो है ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है हमारे ढोकला को एकदम spongy बनाने के लिए। तो देखिए आप ये देख रहे हैं इसकी कंसिस्टेंसी, और मैंने इसको अच्छे से फेंट लिया है, लेकिन अभी इसको थोड़ा सा मैं और फेंटूंगी क्योंकि जितना ज़्यादा ज़्यादा फिटेगा उतना ही ज़्यादा ढोकला हमारा एकदम spongy बनेगा। तो देखिए इसको फेंटते हुए मुझे तकरीबन पाँच मिनट हो गए हैं और ये बैटर हमारा पूरी तरह से अब अच्छे से एकदम मिक्स हो गया है। अब हम इसको रेस्ट करने के लिए रखेंगे, तो इसको कवर करके रख देती हूँ मैं तकरीबन 20 मिनट के लिए। और 20 मिनट में बैटर हमारा बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा। इसको हम रेस्ट करने के लिए रखेंगे। और देखिए 20 मिनट कंप्लीट हो चुके हैं। ये देखिए बैटर हमारा सेट हो गया है। अब इसको मैं एक बार फिर से अच्छे से फेंट लूँगी। और ये देखिए इसको आप देख रहे हैं, ये ये थोड़ा सा थिक हो गया है। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए ये जो पहले है के मुकाबले बहुत ज़्यादा थिक हो गया है। तो अब इसमें हम डाल देंगे बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालूंगी मैं, तकरीबन दो बड़े चम्मच के लगभग। और पानी डालने के बाद मैं इसको मैं अच्छे से फेंट लूँगी फिर। देखिए इस तरह से, क्योंकि इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर ये बहुत ज़्यादा थिक बेसन का हमने बनाएंगे तो ढोकला हमारा जो है वो बहुत spongy नहीं बनेगा। और ये देखिए, ये आप देख रहे हैं एकदम इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह की होनी चाहिए। और अब इसमें मैं डालूंगी baking soda डाल दिया है मैंने एक छोटा चम्मच, क्योंकि इसमें हम Eno का यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि आज का लॉकडाउन चल रहा है तो Eno हर घर में अवेलेबल नहीं है। और ये देखिए baking soda डालने के बाद में एकदम से फ्लफ़ी हो गया है। और अब मैं यहाँ पर जो इडली की जो ट्रे है ना उसको मैं ग्रीस कर लूँगी, लेकिन ये काम मुझे सोडा डालने से पहले करना चाहिए तब मैं भूल गई। लेकिन अगर आप जो है इसको पहले करिए, पहले इसको इडली की ट्रे को आप तैयार करके रखिए, उसके बाद में आप बैटर के अंदर सोडे को मिक्स करिए। और देखिए सारे बैटर को मैं इसमें फिल कर लूँगी। इस तरह से देखिए एक, एक स्पून लेके और सारे बैटर को हम इडली की ट्रे के अंदर फिल कर देंगे। और ये देखिए सारा बैटर मैंने इसमें फिल कर दिया है। अब इसको मैं जो इडली स्टैंड है ना मेरा, उसमें हम इसको रख देंगे। लेकिन उसमें मैंने पहले डाल दिया था पानी और मैंने इसमें डाल दिए दो नींबू के छिलके डाल दिए थे। ऐसा करने से जो ये इडली का हमारा पास स्टीमर है ना, ये काला नहीं पड़ता है पानी के बॉयल करने से। और पानी हमारा बॉयल हो चुका है, तकरीबन पाँच मिनट के लिए मैंने इसे रख दिया था मीडियम टू हाई फ्लेम पर। और अब इसमें सारे इडली ट्रे को हम इसमें रख देंगे और ऊपर से इसको कवर करके रख देंगे। मीडियम फ्लेम हम रखेंगे मीडियम टू लो के बीच में और इसको हम पकने देंगे तकरीबन 10-12 मिनट के बाद में इसका हम लिड हटा के देखेंगे। और देखिए इस तरह से एक टूथपिक के हेल्प से इसको आप चेक कर लीजिए। और ये देखिए इडली हमारी परफेक्ट तैयार हो गई है, क्योंकि जो टूथपिक थी उसमें किसी भी तरह का कोई बैटर लग के नहीं आ रहा है। इसका मतलब इडली तैयार हो गई है। अब इसको हम निकाल लेंगे बाहर और इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, क्योंकि अब ये बहुत गर्म है। और ये देखिए ये एकदम ठंडी हो गई है। अब इसको एक शार्प नाइफ की हेल्प से इस तरह से किनारों से लेके सारे इस इडली को हम निकाल लेंगे। और ये देखिए आपने देखा oil लगाने की वजह से इडली कितनी आसानी से निकल गई है। और ये देखिए कितनी soft इडली बनके हमारी तैयार हुई है। और इसका आप जाली देख सकते हैं कि, और इससे ही आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये IdliDhokla हमारा कितना ज़बरदस्त बना होगा। और इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे थोड़ा सा और ठंडा करने के लिए। और जब तक ये ठंडा होता है हम इसका तड़का तैयार कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक पैन, तड़का पैन ले लिया है। इसमें दो बड़े चम्मच मैंने oil के डाले हैं। और oil के गर्म होने के बाद में इसमें मैंने डाल दी है करीब चार हरी मिर्चें डाल दी हैं। उसको बीच में इस तरह से मैंने स्लिट कर लिया और इसके जो बीज थे ना सीड्स वो मैंने सारे निकाल लिए हैं। तो सबसे पहले हरी मिर्चों को मैं oil में फ्राई करूँगी और इसके साथ में डाल देंगे हम आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर राई के लिए हैं यानी सरसों के दाने, और इसके साथ ही लेंगे हम एक पिंच के करीब मैंने यहाँ पर हींग का यूज़ करूँगी। और अब इसमें डाल देंगे करीब दस बारह के करीब मैंने करी पत्ते लिए हैं। मेरे पास यहाँ पर ड्राई वाले थे तो मैंने वो ले लिए हैं, लेकिन अगर आपके पास फ्रेश करी पत्ता है तो आप यहाँ पर उसका ही यूज़ कीजिए। इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जो हींग वो डाले थी हम राई, उसको थोड़ा सा क्रैकल होने देंगे। और अब इसके साथ में डाल दूंगी मैं यहाँ पर चीनी के डालूंगी तीन बड़े चम्मच, क्योंकि जो तड़का होता है वो थोड़ा सा मीठा होता है। और अब इसमें आधा छोटा चम्मच मैं डाल दूंगी नमक का और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और अब फ्लेम को हम कर देंगे ऑफ़, क्योंकि हमें oil को थोड़ा सा ठंडा होने देना है। अब इसमें मैं डाल दूँगी एक cup के करीब मैंने यहाँ पर पानी का यूज़ किया है। बस इस बात का आप ध्यान रखिए, जब तड़का थोड़ा सा ठंडा हो जाए तभी आप यहाँ पर पानी का यूज़ कीजिए। गरम गरम में पानी मत डालिए, वरना इसमें बहुत सारी छींटें आती हैं और हो सकता है कभी कभी इसमें आग भी लग जाती है एकदम से गर्म उसमें पानी डालने से तड़के में। तो इसको डाल के पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैंने फ्लेम कर दी है ऑन और इसमें सबको चलाते हुए पानी में हम एक बॉईल आने देंगे। और देखिए पानी में अच्छे से बॉईल आ चुका है, इसका मतलब पानी हमारा पक गया है, तड़का हमारा तैयार हो गया है। अब इसको कुछ सेकंड के लिए मैं और अच्छे से पका लूँगी। और देखिए तड़का हमारा तैयार है, फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे और इस तड़के को भी थोड़ा सा हम ठंडा होने देंगे, क्योंकि ढोकले के अंदर कभी भी गरम-गरम तड़के का यूज़ नहीं करना चाहिए। और देखिए तड़का भी हमारा ठंडा हो गया है और जो हमने IdliDhokla बनाया था वो भी ठंडा हो गया है। अब इसके अंदर हम जो हमने तड़का बनाया था ना उसको हम अच्छे से इसके ऊपर पोर कर देंगे। इस बात का ध्यान रखिए कि जो IdliDhokla है उसके आ, सारे पीसेस के ऊपर इसके तड़के को अच्छे से पोर करिए आप, तभी ये हमारा जो ढोकला है ना ये एकदम से spongy बनेगा और बहुत ही टेस्टी बनेगा। अब इसको थोड़ा सा डेकोरेट करने के लिए मैं यहाँ पर डाल दूँगी हरा धनिया डाल देंगे इसमें हम। और ये देखिए IdliDhokla बनके हमारा तैयार है। आप देख रहे हैं किस कदर ये spongy बना है, बहुत ही ज़्यादा soft है और खाने में तो ज़बरदस्त है, बहुत ही टेस्टी बना है। और इसको बनाना कितना आसान है, तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। और मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे जो थम्स अप का बटन है उस पर क्लिक कीजिए। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो साथ वाला रेड बटन दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और इसके साथ ही बेल आइकन के बटन पर भी क्लिक कीजिए। ऐसा करने से मेरे वीडियो से रिलेटेड जो भी नोटिफिकेशन है वो आपको सबसे पहले मिलेगा। अपना एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें और ऐसी नई नई रेसिपी देखने के लिए मेरे दूसरे channel QuickRecipeWithRoshi को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अपना एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में शेयर करें। दुआओं में याद रखें। Thank you for watching my video. अल्लाह हाफिज़।